दोस्तों, पिछले दौर के अंदर जब कोई आर्टिस्ट या ग्राफिक डिज़ाइनर मैनुअली काम किया करता था तो उसको काम करने के लिए Brushes और बहुत सारा डिफरेंट मैनुअल मटेरियल चाहिए होता था। उस दौर के अंदर काम जो था वो मैनुअल था, लिहाजा शीट्स के ऊपर सेट स्क्वायर और स्टेंसिल्स वगैरह की मदद से काम किया जाता था। इसके अलावा स्प्रेज वगैरह भी यूज़ किए जाते थे, स्प्रे पेंट्स वगैरह। दोस्तों, वक्त गुजरने के साथ साथ जैसे कि आर्ट और डिज़ाइन डिजिटलाइज होता गया तो साथ साथ आर्ट एंड डिज़ाइन के अंदर सॉफ्टवेयर्स इंट्रोड्यूस होते गए। ये जो ग्राफिक्स बनाने वाले सॉफ्टवेयर्स हैं ये हम बहुत ज़्यादा वाइडली यूज़ करते हैं graphic design की फील्ड के अंदर। जैसा कि इलस्ट्रेटर और फोटोशॉप आप लोग जानते हैं कि इस हमारे कोर्स के अंदर आप लोग आगे चल के सीखने वाले हैं। दोस्तों, जैसे मैंने भी आपको कुछ रिसोर्सेज के हवाले से जिक्र किया, इसी तरह से मैं आपको बताता चलूँ कि आप जब आगे चल के इन सॉफ्टवेयर्स के अंदर काम करेंगे जैसे कि अडोबी इलस्ट्रेटर और अडोबी फोटोशॉप, तो आपको कुछ मुख्तलिफ ग्राफिक्स रिसोर्सेज की ज़रूरत होगी। इन रिसोर्सेज के अंदर जो कुछ इंपॉर्टेंट ग्राफिक रिसोर्सेज आते हैं उनके नाम हैं fonts, vectors, icons, brushes and actions वगैरह। दोस्तों, ये जो रिसोर्सेज हैं ये एक अच्छे ग्राफिक डिज़ाइनर के पास होने आजकल बहुत ज़रूरी हैं। इसके बगैर आप डिजिटली अच्छा डिज़ाइन नहीं बना सकते। लिहाजा आपको मैं यहाँ पे एक टिप देने लगा हूँ। आप लोगों ने करना क्या है कि जैसे जैसे आपने साथ साथ सॉफ्टवेयर को लर्न करना है, वैसे वैसे आप लोगों ने इंटरनेट से गाहे बगाहे इन रिसोर्सेज को डाउनलोड करते रहना है और इनके नाम के साथ इनकी अपने पास एक एक लाइब्रेरी बना के रखनी है। अगर आप आगे चल के एक अच्छा ग्राफिक डिज़ाइनर बनना चाहते हैं और ऑनलाइन फ्रीलांस मार्केट प्लेसेस पे कामयाब होना चाहते हैं तो आपके पास Fonts की, फोटोशॉप के Brushes की, डिफरेंट किस्म के Icons और Vectors की लाइब्रेरीज होनी चाहिए। दोस्तों, थोड़ा थोड़ा सा तारुफ मैं आपको इन चीज़ों के हवाले से यहाँ पे देता चलूँ। Fonts तो आपको मालूम ही है कि जो हम टेक्स्ट लिखते हैं उनकी विजुअल रिप्रेजेंटेशन को हम फॉन्ट कहते हैं, और जब हम अपने मोबाइल डिवाइसेस में या अपने लैपटॉप्स या अपने डेस्कटॉप के अंदर काम करते हैं इन सॉफ्टवेयर्स के अंदर, तो हम जो भी राइटिंग लिखते हैं वो हम फॉन्ट की मदद से लिखते हैं। लिहाजा ये Fonts आपके पास होना बहुत ज़रूरी है।
इसी तरह से Vectors क्या हैं? दोस्तों, Vectors कुछ इलस्ट्रेशंस हुआ करती हैं। ये कुछ ऐसे सेट ऑफ इलस्ट्रेशंस होती हैं जो कि इंटरनेट के ऊपर डिज़ाइनर्स ने पहले से भी बना के रख दी हुई हैं। आप इनको समटाइम्स खुद भी बना सकते हैं और समटाइम्स इंटरनेट से डाउनलोड करके अपने डिज़ाइन का हिस्सा भी बना सकते हैं। इन सिंपल वर्ड्स ये इलस्ट्रेशंस हुआ करती हैं। दोस्तों, इसी तरह से अगर आप कोई विजिटिंग कार्ड डिज़ाइन करने लगे हैं तो आपको मोबाइल फ़ोन का, पोस्टल एड्रेस का या ईमेल का आइकॉन चाहिए होगा। इन आइकॉन्स की मदद से ही आप विजिटिंग कार्ड या लेटर हेड वगैरह डिज़ाइन कर सकेंगे। तो इस मकसद के लिए आपको आइकॉन्स बनाने होंगे। आप ये आइकॉन्स वैसे तो खुद भी क्रिएट कर सकते हैं इलस्ट्रेटर और फोटोशॉप में, लेकिन ये आपको इंटरनेट पे बने बनाए भी मिलते हैं और वहाँ से डिज़ाइन करके भी आप इनको यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से फोटोशॉप के अंदर कुछ बहुत ही खूबसूरत इफ़ेक्ट्स हम क्रिएट करते हैं Brushes की मदद से। दोस्तों, आगे चल के फोटोशॉप में हम ये पढ़ने वाले हैं कि फोटोशॉप में एक ब्रश टूल होता है जिसकी मदद से हम बहुत इंटरेस्टिंग इफेक्ट्स क्रिएट करते हैं, बैकग्राउंड्स बनाते हैं अपने डिज़ाइंस के लिए। तो इन Brushes की भी एक पूरी लाइब्रेरी आपके पास होनी चाहिए। इसी तरह फोटोशॉप में हमारे पास कुछ बने बनाए एक्शंस होते हैं, कुछ सेट ऑफ एक्शंस होते हैं जिनकी मदद से हम कोई भी काम बहुत कम वक्त में प्रोड्यूस कर लेते हैं। तो इन एक्शंस के हवाले से भी मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। दोस्तों चलें चलते हैं, मैं आपको बताता हूँ कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट वेबसाइट्स के हवाले से जिन पे आपको फ्री यानी कि रॉयल्टी फ्री मिल सकते हैं Fonts, Vectors, Icons, Brushes और एक्शंस। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इस स्क्रीन पे मैंने आप लोगों के लिए एक वेबसाइट ओपन कर रखी है जिसका नाम है fontsquirrel.com। दोस्तों ये एक बहुत ही ज़बरदस्त वेबसाइट है जिसके ऊपर आपको फ्री Fonts अवेलेबल हैं। यहाँ पे अगर मैं स्क्रॉल करूँ तो आप लोग देख सकते हैं कि ये लेफ्ट साइड पे आपके पास Fonts के अंदर लिखा हुआ टेक्स्ट नज़र आ रहा है। ये इसलिए आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है ताकि आप उस फॉन्ट की एक्चुअल शक्ल जो है उससे वाकफियत हासिल कर सकें और देख सकें कि ये फॉन्ट एक्चुअली कैसा लगेगा जब आप इसको यूज़ करेंगे। इसी तरह से आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पे लिखा हुआ लिंक आ रहा है नीचे डाउनलोड OTF। दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बताता चलूँ, ये OTF वो फाइल फॉर्मेट है जो एक्चुअली जिस फॉर्मेट के अंदर आपको इसकी फॉन्ट की फाइल मिलेगी जब आप इसको डाउनलोड करेंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे अगर राइट साइड पे हम देखें तो यहाँ पे Fonts के लिस्ट्स दी गई हैं और ये डिफरेंट कैटेगरीज दी गई हैं, जैसे कि सैन सेरिफ, डिस्प्ले सेरिफ, ये कुछ टाइप्स जो Fonts की होती हैं और डिफरेंट जो टॉपिक्स होते हैं जिनके हवाले से हमें Fonts चाहिए हो सकते हैं, जैसे कि कॉमिक, रेट्रो और इसके अलावा कैलीग्राफिक Fonts. तो ये कुछ यहाँ पे कैटेगरीज क्लासिफिकेशंस दी गई हैं। जैसे ही आप किसी भी एक कैटेगरी के ऊपर क्लिक करेंगे तो एक नया लिंक ओपन हो जाएगा जिसमें आपको उस ख़ास कैटेगरी के हवाले से Fonts जो हैं वो अवेलेबल होंगे। अच्छा, इसी तरह से दोस्तों यहाँ पे एक और वेबसाइट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ जी, thefont.com। ये वेबसाइट भी एक बहुत अच्छी वेबसाइट है, इसके ऊपर भी हमें Fonts बहुत ज़्यादा तादाद में अवेलेबल हैं।
और इस पे भी हमें रॉयल्टी फ्री Fonts मिल जाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं राइट साइड पे ये डाउनलोड का बटन जो है वो दिया हुआ है, इसके ऊपर आप जस्ट क्लिक करें, आपका जो फॉन्ट है वो आपके सिस्टम में डाउनलोड फोल्डर के अंदर जाके सेव हो जाएगा। इसमें भी आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे काफ़ी सारी कैटेगरीज जो हैं वो दी गई हैं, जिनको आप जो है वो खुद से एक्सप्लोर करेंगे आगे चल के। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एक और वेबसाइट मैं आपको बताऊँ Fonts के हवाले से, abstractfonts.com। ये भी एक बहुत ज़बरदस्त Fonts की रिसोर्स हमारे पास अवेलेबल है इंटरनेट के ऊपर, जिस पे आपको डिफरेंट किस्म के आप देख सकते हैं कितने खूबसूरत और एक्सपेरिमेंटल Fonts जो हैं वो यहाँ पे जो है वो दिए गए हैं। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं डाउनलोड का बटन है, आप इस बटन पे क्लिक करेंगे तो फॉन्ट आपके पास डाउनलोड हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे मैंने कुछ फॉन्ट जो है वो आपके लिए डाउनलोड करके रखा हुआ है, ये मैं आपको बताता चलूँ। जब आप फॉन्ट को डाउनलोड करेंगे तो आपके पास ये एक जो फाइल है ये आएगी, जिसके ऊपर अगर आप राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाएं तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ आएगा जी .otf। ये जो फाइल है दोस्तों इसको आपने डबल क्लिक करना है और इंस्टॉल का बटन क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इंस्टॉल का बटन क्लिक करेंगे तो ये फॉन्ट आपके सिस्टम के अंदर इंस्टॉल हो जाएगा और जितने भी ग्राफिक्स के हवाले से सॉफ्टवेयर उनमें आप इसको यूज़ कर सकेंगे। इसी तरह से दोस्तों हमारे पास कुछ Vectors के हवाले से भी यहाँ पे बहुत मज़े की वेबसाइट्स अवेलेबल हैं, जैसे कि ये वेबसाइट है जी freepik.com। इस पे अगर आप स्क्रॉल करें तो आपको बहुत ज़बरदस्त किस्म के डिज़ाइन जो हैं वो यहाँ पे नज़र आएंगे। ये डिफरेंट टॉपिक्स के हवाले से आपको यहाँ पे डिज़ाइंस देखने को मिल सकते हैं। इस वेबसाइट के ऊपर Vectors मौजूद हैं, इसके अलावा फ़ोटोज़ और कुछ और भी दीगर रिसोर्सेज भी यहाँ पे अवेलेबल हैं। दोस्तों आप किसी भी एक डिज़ाइन के ऊपर या वेक्टर के ऊपर, इलस्ट्रेशन के ऊपर राइट क्लिक करें तो ये देखें जैसा मैंने राइट क्लिक किया है, यहाँ पे आपके पास डाउनलोड का जो है वो बटन आ रहा होगा। जैसे ये डाउनलोड होगी फाइल तो ये आपके पास या तो इलस्ट्रेटर की फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी या फिर आपके पास एक साथ जेपैक और किसी भी और किसी ऐसे सॉफ्टवेयर की फाइल जो कि वेक्टर बेस या इलस्ट्रेशन बेस्ड सॉफ्टवेयर है उसकी फाइल आपको मिल जाएगी। आम तौर पे इस वेबसाइट पे AI files आपको मिलती हैं जिनको आप आराम से आसानी से अडोबी इलस्ट्रेटर में ओपन करके यूज़ कर सकते हैं अपने लिए। इसको फ़िलहाल मैं बंद कर रहा हूँ। इसके साथ ही यहाँ पे वेक्टीजी के नाम से एक वेबसाइट है, ये भी Vectors के हवाले से है और मैं स्क्रॉल करूँ तो आप देख सकते हैं कि डिफरेंट कैटेगरीज के हवाले से बहुत ज़बरदस्त Vectors यहाँ पे भी अवेलेबल हैं। सेम प्रोसेस इसके अंदर भी है, आप राइट क्लिक करके उसको फ्री डाउनलोड कर लें और इलस्ट्रेटर में ओपन करके यूज़ कर लें। इसी तरह से ये Icons के हवाले से एक वेबसाइट है जी हमारे पास, dryicons.com। इस वेबसाइट पे भी दोस्तों आप लोग बहुत ज़बरदस्त किस्म के Icons के सेट्स और पैक्स बने हुए देख सकते हैं। इन Icons को आप जो है वो डाउनलोड करें और ये सॉफ्टवेयर की फ़ाइल आपके पास ओपन हो जाएगी जिसके अंदर आप उसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने यहाँ पे ये वेक्टर एक डाउनलोड करके रखा हुआ है जी। इसकी जेपैग ये आपको यहाँ पे दिखा रही है कि वेक्टर किस किस्म का है। ये एक एब्स्ट्रैक्ट सा बैकग्राउंड है जो कि आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त हो सकता है आपकी किसी भी डिज़ाइन के बैकग्राउंड के तौर पे। और ये साथ मुझे यहाँ पे PSD की फ़ाइल है, PSD की भी हो सकती है और AI की भी हो सकती है फ़ाइल।
अच्छा जी, Icons भी आप बिल्कुल उसी तरह से डाउनलोड करेंगे जिस तरह से आप Vectors को डाउनलोड करते हैं। इसी तरह से दोस्तों हमारे पास यहाँ पे ये कुछ Brushes के हवाले से वेबसाइट्स हैं, जैसे कि brusheezy.com ये एक वेबसाइट है। आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर आपको बहुत ज़बरदस्त किस्म के Brushes जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। इनको आप फ़ोटोशॉप में इफ़ेक्ट्स के तौर पे यूज़ करेंगे आगे चल के। इसी तरह हमारे पास यहाँ पे brushking.eu के नाम से एक वेबसाइट है, इस पे भी आपको कुछ ऐसी ही जो ब्रश के हवाले से, फ़ोटोशॉप के ब्रश के हवाले से इफ़ेक्ट्स बने हुए नज़र आ रहे हैं। दोस्तों मैं ये ब्रशीजी पे अगर राइट क्लिक करूँ और ये रियल स्मोक के नाम से मेरे पास ब्रश है, तो यहाँ पे हमारे पास ये ओपन हो गया जी फ्री डाउनलोड। और अगर मैं आपको दिखाऊं जो मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो यहाँ पे ये मैंने रियल स्मोक यही वाला ब्रश डाउनलोड करके रखा हुआ है। और ये आप देख सकते हैं कि .abr के फॉर्मेट के साथ यहाँ पे एक आपके पास फाइल है। इस फाइल को दोस्तों आप लोगों ने प्रोग्राम फाइल्स में जाके जहाँ पे आपका अडोबी फ़ोटोशॉप इंस्टॉल होगा वहाँ पे Brushes के नाम का एक फोल्डर होता है प्रीसेट्स में, उसमें आपने इसको रखना है। अक्सर इनमें जो how to install के नाम से एक फ़ाइल दी गई होती है, जैसे कि इस वक्त भी आप देख सकते हैं यहाँ पे मौजूद है, उसमें डिटेल बताई होती है, आप उसको थोड़ा सा फॉलो करें तो आपका ब्रश जो है वो इजीली इंस्टॉल हो जाएगा। आखिरी चीज़ दोस्तों मैं आपको यहाँ पे जो बताना चाह रहा हूँ वो एक्शंस हैं जी। फ़ोटोशॉप की ये डिफरेंट एक्शंस आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे इस वक्त अवेलेबल हैं, और इनको भी बिल्कुल इसी तरह से आप राइट क्लिक करें, नई विंडो ओपन हो जाएगी, उसमें यहाँ पे फ्री डाउनलोड पे आप क्लिक करें तो ये एक्शन जो है ये डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे एक एक्शन मैंने ये डाउनलोड करके रखा हुआ है डेजर्ट डस्ट के नाम से, जिसकी ये आप जो है वो जेपैक देख सकते हैं। और ये जनाब अली ये इफ़ेक्ट है, ये एक्चुअल पिक्चर ये है और उसको एक्शन की मदद से इस तरह से बना लिया गया। और ये भी बिल्कुल सेम प्रोसीजर है एक्शन को इंस्टॉल करने का भी, जिसमें मैंने आपको Brushes के हवाले से बताया, और बड़े आराम से बड़े इजीली आप इसको भी फ़ोटोशॉप के अंदर जो है वो यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को मैंने डिफरेंट वेबसाइट लिंक्स बताए हैं। इन वेबसाइट लिंक्स को आप चाहे बुक मार्क करके रख लें या चाहे अपने पास लिख के रख लें। ये आगे चल के जब आप ग्राफिक्स क्रिएट करेंगे इलस्ट्रेटर और फ़ोटोशॉप की मदद से तो ये वेबसाइट लिंक्स आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। लिहाजा इनको जो है वो स्टडी भी करें, एक्सप्लोर भी करें और इनको अपने पास महफूज रखें।